नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे देश भर में राजद्रोह कानून एक काफ़ी चर्चा का विषय बना हुआ है। और आपने देखा होगा कि जब भी हमारे देश में कोई पत्रकार या कोई और व्यक्ति सरकार से सवाल करता है, सरकार से आप देखिए कोई भी जवाब मांगता है, तो उस पर आपने देखा होगा कि देशद्रोह का मामला दर्ज कर दिया जाता है। और ये बात, एक और बात जान लीजिए कि ऐसा नहीं कि अभी जो वर्तमान सरकार है यही ये काम कर रही है। इससे पहले भी अगर आप लोग जाएंगे तो जो भी हमारी सरकारें रही हैं उनके खिलाफ भी कोई लिखता था, बोलता था, उनसे सवाल करता था, तो वो भी आप देखिए कि इनका दुरुपयोग करते थे। और आपने देखा होगा गांधी जी और बाल गंगाधर तिलक के बारे में आप लोगों ने सुना होगा कि जब वो अंग्रेजों के खिलाफ बोल रहे थे, आंदोलन कर रहे थे, तो उनके खिलाफ भी राजद्रोह का मुकदमा दायर किया गया था। और महात्मा गांधी और बाल गंगाधर तिलक साहब को भी जेल जाना पड़ा था। कहाँ जाना पड़ा था? जेल जाना पड़ा था। एक बात और आपको बता दूं, देखिए ये अंग्रेजों के समय बनाया गया कानून है और अंग्रेजों ने अपने हिसाब से इस कानून को बनाया हुआ था। आप सभी जानते हैं कि उन्हें हमारे देश में जो आवाज़ें उठ रही थी आज़ादी के लिए, उन्हें दबाना था। हमारे देश के जो आंदोलन करता थे उन्हें जेल में डालना था। अपने हित के लिए उन्होंने इस कानून को बनाया हुआ था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि 1947 में हमें आज़ादी मिल चुकी है, हम लोग आज़ाद हो चुके हैं। और आपको बता दूं कि जिन अंग्रेजों ने, जिन गोरों ने इस कानून को बनाया हुआ था, उन्होंने अपने देश से ख़त्म कर दिया है। लेकिन आज भी हमारे देश में इस कानून का उपयोग किया जा रहा है। और एक तरह से आप कह सकते हैं कि उन्हीं अंग्रेजों की तरह आज की सरकार को आप लोग मान लीजिए कि जिस उद्देश्य के लिए वो भी इस कानून का उपयोग करते थे, उसी उद्देश्य के लिए आज भी हमारी सरकारें इस कानून का उपयोग कर रही हैं। देखिए एक बात और हमेशा याद रखिएगा कि अगर कोई कानून आता है, उसका सही दिशा में उपयोग होता है तो अच्छा रहता है। अगर उसका दुरुपयोग होने लगता है तो आप देखिए उस कानून की धज्जियां उड़ने लगती हैं। अगर आप देखिए राजद्रोह कानून का उपयोग उन लोगों के लिए किया जाए जो देश में एकता अखंडता को नुकसान पहुंचा रहे हों, अशांति फैला रहे हों, तो अच्छी बात है। लेकिन अगर आप देखिए कि आपसे कोई सवाल करता है, कुछ आपके खिलाफ लिखता है, तब भी उसका उपयोग आप लोग करने लगते हैं। और आप देखिए सुप्रीम कोर्ट में ये विचार चल रहा है, इस पर समीक्षा के लिए कई लोगों ने लोगों ने अर्जी दी हुई है। तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने इस पर स्टे भी लगा दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अब नए केस दर्ज नहीं होंगे अभी, और जिन पर दर्ज हो चुके हैं, जो जेल में हैं, और आप देखिए वो लोग क्या कर सकते हैं, जमानत के लिए अर्जी लगा सकते हैं। क्या कर सकते हैं? अर्जी लगा सकते हैं। और सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हमारी सर्वोच्च न्यायालय है सुप्रीम कोर्ट, और इसकी स्थापना अगर आप देखें तो 28 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी।
और आर्टिकल 124 आप लोग पढ़ेंगे ना, संविधान का अनुच्छेद 124, तो सुप्रीम कोर्ट की व्यवस्था की गई है। क्या की, की गई है? सुप्रीम कोर्ट की व्यवस्था की गई है। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं आखिर ये राजद्रोह है क्या, ये कानून क्या है और ये कानून क्या कहता है और इसके पक्ष में जो लोग बोलते हैं वो क्या एक तरह से तर्क देते हैं। देश में राजद्रोह को भारतीय दंड संहिता IPC यानी कि इंडियन पीनल कोड की धारा 124 ए में परिभाषित किया गया है। इसकी परिभाषा दी गई है 124 ए में। भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ए के अनुसार जो कोई बोले गए या फिर लिखित लिखे गए शब्दों द्वारा या संकेतों के द्वारा या फिर दृश्य रूपण द्वारा भारत में विधि द्वारा स्थापित सरकार के प्रति घृणा या फिर अवमान पैदा करेगा या फिर पैदा करने का प्रयत्न करेगा या फिर अप्रीति प्रदीप्त प्रदीप्त करेगा या प्रदीप्त करने का प्रयत्न करेगा, उसे आजीवन कारावास या फिर तीन वर्ष तक की कैद और जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जाएगा। और इस धारा के अंतर्गत तीन स्पष्टीकरण दिए गए हैं। क्या किए गए हैं? तीन स्पष्टीकरण दिए गए हैं। और याद रखिए, इस तरह का कोई काम करता है जो इसमें परिभाषा दी गई है तो उस पर राजद्रोह का आरोप लगाएगा और मामला दर्ज होगा। स्पष्टीकरण ये करता है कि आपरीति पद के अंतर्गत अभक्ति और शत्रुता की समस्त भावनाएं आती हैं। और स्पष्टीकरण दो में घृणा, अवमान या आपरीति को प्रदीप्त कर किए बिना या प्रदीप्त करने का प्रयत्न किए बिना सरकार के कामों के प्रति विधि विधिपूर्ण साधनों द्वारा उनका परिवर्तित कराने की दृष्टि से अनुमोदन प्रकट करने वाली टीका टिप्पणियां इस धारा के अधीन अपराध नहीं है। और स्पष्टीकरण तीन क्या कहता है? घृणा, अवमान या फिर आपरीति को प्रदीप्त किए बिना या फिर प्रदीप्त करने का प्रयत्न किए बिना सरकार की प्रशासनिक या अन्य क्रिया के प्रति अनुमोदन प्रकट करने वाली टीका टिप्पणियां इस धारा के अधीन अपराध कारित नहीं करते हैं। यानी कि आप देखिए, अपनी सरकार से आप लोग सवाल कर रहे हैं और सवाल करने का आप लोगों को हक भी है, क्योंकि आप लोगों ने उस सरकार को चुना है, नेताओं को चुना है, तो उनसे सवाल करना आपका क्या है, अधिकार है। लेकिन अगर आप देखिए कि उस पर भी आपका मामला दर्ज हो जाए तो ये गलत बात है। और आप देखेंगे भारत में राजद्रोह का एक संज्ञेय अपराध है और इसके तहत गिरफ्तारी के लिए वारंट की आवश्यकता नहीं होती है। और साथ ही इसके तहत दोनों पक्षों के मध्य आपसी सुलह का भी कोई प्रावधान नहीं है। और इसके अनुसार सरकार या प्रशासन के विरुद्ध किसी भी प्रकार की आलोचनात्मक टिप्पणी करना अपराध नहीं है। अगर आप लोग सरकार या प्रशासन के विरुद्ध किसी तरह की आलोचना कर रहे हैं उसकी, तो वो आप देखिए कि अपराध नहीं है, वो राजद्रोह का कोई मुकदमा आप पर दायर नहीं होगा। लेकिन इसी का तो दुरुपयोग हो रहा है। अगर सरकार के खिलाफ कोई पत्रकार लिख देता है, कोई सवाल कर देता है, तो उस पर आपने देखा होगा कि मुकदमा दायर हो जाता है। तो इसी को लेकर आप देखिए कई लोग सुप्रीम कोर्ट और कई न्यायालय में गए हुए हैं। अगर हम लोग इसकी पृष्ठभूमि की बात करें तो आप देखेंगे सत्रहवीं शताब्दी की बात है, जब हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन था।
इंग्लैंड में राजद्रोह कानून को अधिनियमित किया गया और क्योंकि वहां के तत्कालीन कानूनविदों का मानना था कि सरकार और साम्राज्य के विरुद्ध कोई भी नकारात्मक विचार या टिप्पणी सत्ता के लिए हानिकारक हो सकती है, क्योंकि आप देखिए कि उनका हमारे ऊपर जो शासन चल रहा था वो शोषणकारी शासन था और वो नहीं चाहते थे कि यहाँ के कोई लोग, कोई भी व्यक्ति उनके खिलाफ आवाज उठे, आज़ादी की मांग करे। तो आप देखिए वहाँ उनके उद्देश्य के लिए ये कानून अच्छा था। समझ रहे हैं आप लोग। भारत में राजद्रोह कानून की उत्पत्ति 19वीं शताब्दी के वहाबी आंदोलन से जुड़ी है। मूल रूप से यह कानून वर्ष अठारह सौ सैंतीस में ब्रिटिश इतिहासकार और राजनीतिज्ञ थॉमस मैकाले द्वारा तैयार किया गया था, लेकिन वर्ष उन्नीस सौ सा-, अठारह सौ साठ में IPC लागू करने के दौरान इस कानून को उसमें शामिल नहीं किया गया था। जब आपकी IPC लागू हुई थी उस समय आप देखिए इस कानून को शामिल नहीं किया गया था। इस कानून को कब शामिल किया गया? 1870 में सर जेम्स स्टीफन ने स्वतंत्रता सेनानियों के विचारों का दमन करने के लिए एक विशिष्ट खंड की आवश्यकता महसूस हुई और तो उन्होंने भारतीय दंड संहिता संशोधन अधिनियम 1870 के अंतर्गत धारा 124 ए को IPC में शामिल कर लिया है, स्वतंत्रता सेनानियों के विचारों का दमन करने के लिए। आप समझ रहे हैं, उस समय आप देखिए कि कमी लोग, आप देखिए मुट्ठी भर लोग अपनी आज़ादी की मांग कर रहे थे, तो उनकी एक तरह से उन्हें कुचलने के लिए, उन्हें जेल में डालने के लिए इस तरह का कानून लाया गया। और ब्रिटिश सरकार ने इस कानून का उपयोग कई स्वतंत्रता सेनानियों को दोषी ठहराने और उन्हें सजा देने के लिए किया। कुछ आपके राजद्रोह से जुड़े हुए चर्चित बात हैं, अगर आप देखिए आंसर राइटिंग करते हैं या फिर आप लोग निबंध लिखते हैं तो वहाँ इन वाद का आप लोग उल्लेख कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? उल्लेख कर सकते हैं। और इस तरह के क्वेश्चंस आप देखते हैं सिविल सर्विस हो या फिर स्टेट पीसीएस हो, मुख्य परीक्षा में आ जाते हैं। पहला आप देखेंगे महारानी बनाम जोगेंद्र चंद बोस, ये अठारह सौ इक्यानवे की बात है। सर्वप्रथम इस कानून का प्रयोग वर्ष अठारह सौ इक्यानवे, कब? अठारह सौ इक्यानवे में एक अखबार के संपादक जोगेंद्र चंद बोस के विरुद्ध किया गया था और क्योंकि उन पर आरोप था कि उन्होंने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध लेख लिखा है। क्या ले? लेख लिखा था उस समय। आप समझ रहे हैं, अगर सरकार के खिलाफ आप लोग कोई लेख लिख रहे हैं तब भी उस समय आप देखिए कि आप पर क्या हो जाता था, राजद्रोह का आरोप यानी कि मामला दर्ज हो जाता था। महारानी बनाम बाल गंगाधर तिलक, ये अठारह सौ संतानवे की बात है। बाल गंगाधर तिलक तीन बार अठारह सौ संतानवे, उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ सोलह में राजद्रोह के मुकदमे चलाए थे। उन पर भारत में ब्रिटिश सरकार की अवमानना करने का आरोप लगे थे और ये आरोप उनके अखबार में लिखे व्याख्यान और भाषणों के को आधार बनाते हुए तय किए गए थे। तो जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी रहे वो भी इससे अछूते नहीं रहे। महारानी बनाम मोहनदास करमचंद गांधी, गांधी जी की बात हो रही है। 1922 में महात्मा गांधी पर वर्ष 1922 में यंग इंडिया नामक पत्रिका में राजनीतिक रूप से संवेदनशील लेख लिखने के कारण राजद्रोह का मुकदमा चलाया गया और उन पर आरोप लगा कि उनके लेख ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध असंतोष पैदा करने वाले थे। उन्हें छह वर्ष के कारावास की सजा भी सुनाई गई थी।
और आप देखें हमारे जो भीमराव अंबेडकर थे ना, संविधान के पिता, उन्होंने इसे हटाने की भी बात की हुई थी उस समय, आज़ादी के समय जब आपका संविधान लागू हो रहा था। केदारनाथ सिंह बनाम बिहार राज्य, ये उन्नीस सौ बासठ की बात है। यह मामला स्वतंत्र भारत के किसी न्यायालय में राजद्रोह का पहला मामला था और इस मामले में पहली बार देश में राजद्रोह के कानून की संवैधानिकता को चुनौती दी गई और मामले की सुनवाई करते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने देश और देश की सरकार के मध्य अंतर को भी स्पष्ट किया और बिहार में फॉरवर्ड कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य केदारनाथ सिंह पर तत्कालीन सत्ताधारी सरकार की निंदा करने और क्रांति का आह्वान करने हेतु भाषण देने का आरोप लगाया गया था। और सर्वोच्च न्यायालय ने केदारनाथ वाद में निर्णय देते हुए कहा कि किसी नागरिक को सरकार की आलोचना करने और उसके विरुद्ध बोलने का पूरा हक है, जब तक कि वह हिंसा को बढ़ावा ना दे रहा हो। लेकिन हमारी सरकार फिर भी आप सभी जानते हैं कि जागती नहीं है। सुप्रीम कोर्ट, न्यायालय, आप देखिए कि हाई कोर्ट सब फटकार लगाते रहते हैं, फिर भी आप देखिए उन्हें जो काम करना होता है वो करती रहती हैं। बलवंत सिंह और अन्य बनाम राज्य पंजाब राज्य उन्नीस सौ चौरासी में जब पूर्व इंदिरा प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या हत्या वाले दिन 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी में चंडीगढ़ में बलवंत सिंह नाम के एक शख्स ने अपने साथी के साथ मिलकर खालिस्तान जिंदाबाद तथा के नारे लगाए थे और इस मामले में इन दोनों पर राजद्रोह का मुकदमा चलाया गया था और हालाँकि सर्वोच्च न्यायालय ने इन लोगों को राजद्रोह के तहत सजा देने से इनकार कर दिया था। और उपयुक्त मामले के अतिरिक्त असीम त्रिवेदी, अरविंद केजरीवाल, अरुण जेटली पर भी राजद्रोह के मामले दर्ज हुए, परंतु विभिन्न मंत्रालयों के द्वारा इन मामलों को खारिज कर दिया गया। 2018 के अगर आप लोग आंकड़े देखें, 2019 के आंकड़े देखें, 2020 के आंकड़े देखें, तो कई लोगों पर आप देखिए कि ये राजद्रोह का मामला दर्ज हुआ, लेकिन वो न्यायालय गए और न्यायालय से उन्हें बाइज्जत बरी कर दिया गया, उन्हें आरोप मुक्त कर दिया गया। आप देखिए कि 2019 में दो व्यक्तियों को केवल सजा हुई इसके तहत, तो आप समझ सकते हैं कि एक तरह से दुरुपयोग साफ-साफ दिखता है। ये असीम त्रिवेदी बनाम महाराष्ट्र राज्य का भी देख लीजिए। विवादास्पद राजनीतिक कार्टूनिस्ट और कार्यकर्ता असीम त्रिवेदी, जो अपने भ्रष्टाचार विरोधी अभियान कार्टूनिस्ट अगेंस्ट करप्शन के लिए सबसे ज्यादा जाने जाते हैं, को वर्ष 2010 में राजद्रोह के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। उनके कई सहयोगियों पर का मानना था कि असीम त्रिवेदी पर राजद्रोह का आरोप भ्रष्टाचार विरोधी अभियान के कारण ही लगाया गया है। अगर आप देखिए कि अगर आप लोग कहीं भ्रष्टाचार हो रहा है, अगर वहां भी आप लोग कुछ लिखते हैं, बोलते हैं, सरकार के पास पहुंचाते हैं, तब भी आप देखते हैं कि आप पर राजद्रोह का आरोप लगा दिया जाता है, मामला दर्ज कर दिया जाता है। और आप सभी जानते हैं कि अगर आपके पास पैसा है, आर्थिक स्थिति ठीक है, तो आप तो अच्छे से अच्छा वकील कर लेंगे और निपटारा हो जाएगा आपका केस का। अगर आप सोचिए कि एक ईमानदार जो गरीब है और आप देखिए आर्थिक स्थिति उसकी बुरी है, तो उसका मामला अगर दर्ज हो जाता है और जेल चला जाता है, तो आप देखिए वो तो सालों के लिए जेल गया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि न्यायिक व्यवस्था में कितना टाइम लगता है हमारे देश में।
अब जो राजद्रोह कानून के पक्ष में जो लोग तर्क दे, तर्क देते हैं उनको देख लीजिए वो क्या कहते हैं और क्या सोचकर तर्क देते हैं। राजद्रोह कानून के पक्ष में बुद्धिजीवियों का एक ऐसा वर्ग मान वर्ग का मानना है कि IPC की धारा 124 सरकार को राष्ट्र विरोधी, अलगाववादी और आतंकवादी तत्वों का मुकाबला करने की शक्ति प्रदान करता है। और ये सही बात भी है। और आप लोग जब आंसर राइटिंग करेंगे तो आप लोगों से कई तरह के क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं कि इसके आप लोग इसके क्यों बना रहना चाहिए राजद्रोह कानून, इसके पक्ष में कुछ पॉइंट आप लोग लिखिए, या आप देखिए आपको लिखने को आ जाएगा राजद्रोह कानून क्या है, इसकी आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए आप लोग, तब भी आप देखिए आपको पॉजिटिव पॉइंट लिखने होंगे, इसके निगेटिव पॉइंट लिखने होंगे, लास्ट में अपनी एक निष्कर्ष लिखना होगा। तो इन्हें भी याद रखिएगा आप लोग। और एक तरह से आप देखिए हमारे देश में कई बार क्या रहता है कि आप खालिस्तानियों को देखिए, आप लोग इस पूर्वोत्तर भारत में आप देखिए अलग देश बनाने की बात होती है, नक्सली नक्सली आप देखते हैं हमारे देश में, ये आप देखिए देश में अशांति फैलाने की बात करते हैं। अगर इन पर इस तरह के लोगों पर अगर आप देखिए इस कानून का उपयोग होता है तो अच्छी बात है। क्या होती है? अच्छी बात है। और इन लोगों पर का एक तरह से आप देखिए पाबंदी लगाने के लिए एक कानून अच्छा माना गया है। यह लोकतांत्रिक रूप से चुनी हुई सरकार को हिंसा और अवैध तरीके से उखाड़ फेंकने के प्रयासों से बचाता है और कि कानून द्वारा स्थापित सरकार का स्थायी अस्तित्व राज्य की स्थिरता की एक अनिवार्य शर्त है। और विचारकों के अनुसार यदि न्यायालय की अवमानना के लिए दंडात्मक कार्रवाई सही है तो फिर सरकार की अवमानना करने पर भी दंडात्मक कार्रवाई होनी चाहिए। और आज विभिन्न राज्य माओवादी माओवादी विद्रोह का सामना कर रहे हैं और इनसे निपटने के लिए कानून आवश्यक है। क्या है? ये कानून आवश्यक है। अब जो लोग इसके राजद्रोह कानून को खत्म करने की बात करते हैं वो क्या तर्क देते हैं, वो क्या कहते हैं, उसे भी देख लीजिए आप लोग। राजद्रोह कानून की आलोचना करने वाले विचारकों का मानना है कि यह गांधी दर्शन के मूल सिद्धांत असंतोष का अधिकार की अवहेलना करता है। राजद्रोह कानून अनिवार्य रूप से सरकार के लिए अलोकप्रिय स्वतंत्र भाषण और स्वतंत्र विचार को दबाने का एक उपकरण है। और धारा 124 ए औपनिवेशिक विरासत का एक अवशेष है एवं भारतीय लोकतंत्र में अनुपयुक्त है और यह संविधान द्वारा प्रदत्त विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। आप सभी जानते हैं कि संविधान के भाग तीन में आपको मौलिक अधिकार दिए गए हैं। अनुच्छेद अनुच्छेद 19 को पढ़ते होंगे आप लोग, आपको बोलने की स्वतंत्रता दी गई है। अब आप सोचिए कि सरकार से आप लोग सवाल पूछें और आप देखिए आप पर भी अगर राजद्रोह का मामला दर्ज कर दिया जाता है तो आपके मौलिक अधिकारों का क्या मतलब है फिर। और आप सभी जानते हैं कि हम लोग लोकतंत्र का सबसे बड़ा लोकतंत्र होने का दम भरते रहते हैं, उस पर भी तो प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है। और आप देखिए डेमो, डेमोक्रेसी जो इंडेक्स आता है, लोकतंत्र सूचकांक, या फिर आप देखिए प्रेस फ्रीडम इंडेक्स आता है, उसमें आप देखते हैं कि हमारी स्थिति नीचे से टॉप कर रहे होते हैं। इन बातों को भी ध्यान में रखा जाता है वहाँ।
एक जीवंत लोकतंत्र के लिए आवश्यक है कि उसकी सरकार की आलोचना और उसके प्रति असंतोष को भी स्थान दिया जाए, परंतु कई बार इस कानून का गलत प्रयोग ऐसा संभव नहीं होने देता है। दरअसल धारा 124 ए में जिन शब्दों का प्रयोग किया गया है उनकी स्पष्टता को लेकर सवाल उठते रहे हैं और धारा 124 ए में स्पष्टता न होने के कारण इस कानून के दुरुपयोग की संभावनाएँ भी बढ़ जाती हैं और कानून व्यवस्था के राज्य सूची में होने के कारण इस कानून का राज्य स्तर पर गलत इस्तेमाल किए जाने के मामले ज़्यादा देखे जाते हैं। और इस कानून को लागू करने वाले देश इंग्लैंड ने भी अपने देश में इस कानून को समाप्त कर दिया है और जिसके कारण हमारे पास कोई भी कारण नहीं बचता है कि हम इस बरसों पुराने उपनिवेशिक कानून के बोझ बोझ को आ, आज भी ढोते रहें। और एक तरह से आप लोग ये भी मानिएगा, उस समय हम लोग एक तरह से गुलाम थे, तो हमारे पास कोई कोई उपाय भी नहीं था, कोई हम लोग कुछ कर भी नहीं सकते थे चाहे कर भी। लेकिन 1947 में हम लोग आज़ाद हो चुके हैं। अब आज़ाद हो चुके हैं तो हमें आज़ादी भी तो मिलनी चाहिए बोलने की। कई बार देश में राजद्रोह कानून के अनुचित प्रयोग की बात भी सामने आई है और इसका प्रयोग सरकार की आलोचना को दबाने और राजनीतिक प्रतिशोध की भावना से किया जाता है। आगे की राय क्या हो सकती है? तो राजद्रोह की परिभाषा अति व्यापक है और इस परिभाषा को संकीर्ण करने करना आवश्यक है और इसमें केवल भारत की क्षेत्रीय अखंडता और देश की संप्रभुता जैसे विषय ही शामिल करने चाहिए। यानी कि कहने का मतलब है कि आप सरकार से कुछ भी सवाल पूछिए, कुछ भी करिए, लेकिन देश की अखंडता और देश की संप्रभुता से अगर कोई आप देखिए उसे नुकसान पहुंचाते हैं, देश में अशांति फैलाते हैं, दंगे ऐसे करवाते हैं, तो आप पर जरूर एक क्या राजद्रोह का मामला दर्ज होना चाहिए। कानून का अनुपालन सुनिश्चित कराने वाली एजेंसियों को राजद्रोह के मामले में सर्वोच्च न्यायालय के दिशा निर्देशों की जानकारी प्रदान करना आवश्यक है। और अंत में गांधी जी के शब्दों में कानून के जरिए तंत्र के प्रति समर्पण पैदा नहीं किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति को तंत्र या सरकार के प्रति असंतोष है तो उस व्यक्ति को असंतोष व्यक्त करने की स्वतंत्रता दी जानी चाहिए जब तक कि वह हिंसा का कारण न बने। आप सवाल कुछ भी पूछे, कुछ भी करिए, जब तक कि एक तरह से आप देखिए कि आपके सवालों से सरकार को एक तरह से हमारे देश में अशांति ना फैले, देश की एकता अखंडता को नुकसान ना पहुंचे और आप देखिए एक तरह से हिंसा ना हो, दंगे ना हो, समझ रहे हैं आप लोग? तो ये होना चाहिए। फिलहाल इसे याद रखिएगा और इससे क्वेश्चंस पूछे जाने की पूरी संभावना रहती है, क्योंकि इस मामलों को लेकर कई बार लोग कोर्ट जा चुके हैं। क्या कर चुके हैं? कोर्ट जा चुके हैं। और आने वाले समय में कोर्ट इस पर क्या फैसला करता है, सरकार क्या करती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो आप लोग न्यूज़पेपरों से जुड़े रहा करिएगा और इसके बारे में सबके बारे में जानते रहा करिएगा, ठीक है।